दोस्तों, आज बात करेंगे हम भाई fin rot disease के ऊपर, जो एक सामान्य सी बीमारी है यदि टाइम से देख लिया जाए तो, वरना ये बहुत घातक हो सकती है fin rot disease. तो चलिए जानते हैं क्या कारण है, क्या लक्षण है, क्या इनके बचाव हैं। सिंपल तरीके में आपको भाई सटीक सलाह दूंगा, अपने अनुभव की बताऊंगा, न ज़्यादा टाइम वेस्ट करूंगा आपका, न ज़्यादा कॉस्टली कोई ऐसी वो सलाह दूंगा जिससे आपका बजट ज़्यादा लगे। तो चलिए हम बात करते हैं भाई। तो सबसे पहले जान लेते हैं भाई fin rot होता क्या है। तो आपने बहुत सी मछलियों में देखा होगा कि भाई जब ज़्यादातर ये बीमारी उन मछलियों को होती है जिनके फिन थोड़े हैवी होते हैं, लंबे होते हैं, इस प्रकार उनमें ज़्यादा देखने को मिलती है। वैसे तो वैसे सभी प्रकार की मछलियों में fin rot disease हो जाता है, लेकिन अक्सर वैसे दे, देखा जाता है जिनमें फिन होते हैं उन्हीं में ये ज़्यादा सक्रिय होता है जल्दी। तो ये होता क्या है कि इसमें ये एक एक टाइप का पैरासाइट है भाई, फंगस टाइप का, फंगस के टाइप का ये है, और ये फिनों में लगने के कारण धीरे धीरे उनको नष्ट करने लग जाता है और फिन कटे फटे से ऐसे होने लग जाते हैं धीरे धीरे ये। और उसके बाद ये जब ज़्यादा फैल जाता है तो पूरे फिनों को ही खाकर ख़त्म कर देता है, और ये एक मछली से दूसरे मछली में भी आसानी से फैल सकता है ये fin rot disease. तो ये तो है fin rot disease. और इसके लक्षण क्या हैं भाई आपको बता दूं, इसके लक्षण हैं भाई मेन यही आपको के फिनों पे देखने को मिलेगा हल्का हल्का सा धुंधलापन या फंगस टाइप चिपका हुआ सा मिलेगा आपको उनके फिनों पे, और फिन सारे ऐसे कटे हुए से मिलेंगे, हल्की हल्की बाल टाइप दरारें मिल जाएंगी, फटने लग जाएंगे सारे। ये इनका मुख्य लक्षण है। अब इसके बचाव की बात कर लेते हैं। पहले इसके कारणों की बात करते हैं, किन कारण से वह फैलता है। तो इसका प्रमुख कारण भाई ये है कि पानी की पुअर कंडीशन। यदि आपका पानी ख़राब होगा तो हंड्रेड परसेंट ये बीमारी आपके हो जाएगी मछलियों की। अब पानी ख़राब होने के भाई क्या क्या कारण हैं, तो पानी ख़राब होने का भाई बहुत से कारण हैं। एक तो आप आवश्यकता से ज़्यादा मछलियाँ रखते हो एक्वेरियम में, तो उसकी जो वेस्ट होती है उससे ज़्यादा गंदगी बढ़ते बढ़ते पानी वैसे तो चाहिए आपको साफ़ दिखाई दे, लेकिन वो बिल्कुल उसके अंदर के जो पोषक तत्व हैं वो ख़राब हो जाते हैं और उसकी कंडीशन बिल्कुल ख़राब हो जाती है पानी की। तो ज़्यादा ओवर स्टॉक मछलियाँ न रखें कभी भी, इससे fin rot disease होने का ख़तरा बढ़ जाएगा। दूसरा, आप एक्वेरियम छोटा परचेज न करें, टाइम से टाइम पानी बदलते रहें, क्योंकि छोटा करेंगे तो उसमें वही कंडीशन होगी, पानी जल्दी ख़राब हो जाएगा। अगला कारण है आपकी फूड क्वालिटी है जो बिल्कुल कमज़ोर हो। आप लोकल क्वालिटी के फूड यूज करते होंगे या आवश्यकता से ज़्यादा फीड कर देते होंगे, बचा हुआ खाना उसमें तैरता रहेगा पानी में, तो भी पानी ख़राब हो जाएगा और fin rot disease होने के कारण ज़्यादा बढ़ जाएंगे लक्षण इसके।
अगला, आप, आपका पानी की कंडीशन, वाटर की कंडीशन कैसी है, किस स्रोत से आता है, उसके कारण भी fin rot हो जाता है। क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जो फ्रेश वाटर तुरंत चेंज चेंज कर देते हैं, नए नल में से निकाल के तुरंत एक्वेरियम में डाल देते हैं, तो उससे भी fin rot हो जाता है। तो ये बातें आप आप ध्यान रखें भाई बिल्कुल। एक बात ध्यान रखें, जब भी आप नई मछली लाएँ तो उसको एक दो घंटे के लिए क्वारंटाइन कर लें, एंटी फंगस से या एंटी इच से, पैरासिडोल से, जर्नल एड से, अलग अपनी थैली से अलग बाल्टी में निकाल के उसको दो घंटे तक मेडिसिन डाल के उसको उसको रहने दें कम से कम दो घंटे। उसके बाद अपने एक्वेरियम में ट्रांसफ़र करें, तो इससे भी आप बच सकते हैं fin rot से। तो अब इसकी मैं मेडिसिन एक सिंपल से कुछ बताऊंगा आपको। आपके पास यदि आप रुपए में परचेज करना चाहें तो वो कर सकते हैं, आपके पास घर उपलब्ध हो जाए तो आप वो भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, पानी को यदि आपके सभी मछलियों के fin rot disease है तो उस पानी को चेंज करें और नया जो दो तीन दिन पहले इकट्ठा किया हुआ पानी हो, आप चाहे टंकी वगैरह में, ड्रम वगैरह में कहीं भी इकट्ठा कर रखा हो, वो पानी डालें तुरंत, मतलब नलकों पे से निकाल के सीधा एक्वेरियम में मत डालिए, इकट्ठा किया हुआ पानी डालें, पूरा पानी चेंज कर दें एक बार यदि सभी मछलियों के fin rot हो रहा है तो। उसके बाद यदि आपके पास एक्वेरियम साल्ट है तो आपके एक्वेरियम के साइज़ के हिसाब से तीन चार चम्मच जितना भी आपको सूटेबल लगे उसके अनुसार उसमें एक्वेरियम साल्ट डाल दें, यदि आपके पास कोई भी मेडिसिन नहीं है तो। और यही प्रक्रिया दो तीन दिन, तीन चार दिन ऐसे निरंतर करते रहें, आपका fin rot कंट्रोल में आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। दूसरी बात, यदि एक्वेरियम साल्ट नहीं है तो रॉक साल्ट आपके घरों में भी लगभग यदि मिल परचेज हो जाता है तो आप रॉक साल्ट भी यूज़ करें। यही प्रक्रिया लगातार करते रहें, थोड़ा थोड़ा पानी चेंज करते रहें और डालते रहें, आवश्यकता से ज़्यादा नाक भी ना डालें भाई, ये ध्यान रखें। और यदि आप मेडिसिन देना चाहते हैं तो वही fin rot में मैं पहले भी मैंने मेडिसिन में बताया कि एक पैरासिडोल एफ डब्ल्यू के नाम से मेडिसिन आती है, वो परचेज कर कर लीजिए, सभी के सभी डिजीज में चलेगी। पैरासिडोल एफ डब्ल्यू fin rot में भी वो काम आती है, उससे भी तुरंत कंट्रोल हो जाएगा आपका fin rot. और यदि आप मेडिकल पर से दवाई यदि परचेज करना चाहें तो एक टेट्रासाइक्लिन 250 एम जी के कैप्सूल आते हैं भाई, आप वो ला के भी उस कैप्सूल के अंदर पाउडर सा जो आता है वो पहले बाहर किसी कप में आप घोल लें अच्छी तरह से और वो एक्वेरियम में डालें। तो मैं कैप्सूलों की सलाह इसलिए नहीं देता क्योंकि उसके डोज में गड़बड़ हो जाती है, कभी ज़्यादा डोज देते हैं, कभी कम, कभी वो नुकसान भी कर जाए तो फिर दिक्कत हो जाती है। तो मैं ज़्यादा एक्वेरियम साल्ट और पैरासिडोल एफ डब्ल्यू की ही सलाह देता हूँ, जो कि पाँच एम एल आप पाँच एम एल का जो डोज है वो पूरे एक्वेरियम में ही डालता हूँ यदि fin rot ज़्यादा है तो।
क्योंकि पाँच एम एल उस पर तो डोज भाई दस एम एल वो चार सौ लीटर के हिसाब से या अलग अलग तरीके से उसमें तो निर्देश दिए गए हुए हैं, लेकिन हम अपने एक्वेरियम के साइज़ के हिसाब से परचेज करते हैं। तो पैरासिडोल की एक्वेरियम छोटा है तो कुछ बूंदें या फिर पाँच पाँच एम एल, एक एम एल, दो एम एल इस प्रकार मैं इंजेक्शन से सिरेंज से नाप लेता हूँ और वो डालता हूँ, आपका fin rot तुरंत कंट्रोल में आ जाएगा भाई। ये थी fin rot disease के ऊपर। यदि आप टाइम से सचेत गए तो fin rot को आप बचा, डिजीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, वरना वो धीरे धीरे आपकी पूरी मछली को ही ख़त्म कर देगा। अंत में मछली मरी जाएगी, पूरे फिन खा जाएगा पहले, जब तक तो मछली कंट्रोल में रहेगी। और जब मछली के पूरे शरीर पर आ गया तो फिर कंट्रोल करना भी थोड़ा कम हो जाता है। और यदि फिन आपके पूरे ख़त्म हो गए हैं तो घबराने की बात नहीं है। यदि fin rot कंट्रोल में आ गया तो एक से दो महीने या फिर किसी किसी मछली में ज़्यादा भी लग जाते हैं, फिन दोबारा वापस आ जाएंगे, कोई घबराने की बात नहीं है इसमें। चलिए आज के लिए इतना ही भाई।